Hello friends, welcome to study pre questions. Friends, इस वीडियो में हम बोकारो ज़िले से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे और सारे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं। कुछ प्रश्न पूछे भी गए हैं और कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इसलिए वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि पहला प्रश्न क्या है। तो पहला प्रश्न है, किस साल बोकारो को जिले का दर्जा दिया गया? यह प्रश्न दारोगा पीटी परीक्षा 2017 में पूछा गया था। तो बोकारो जिले की स्थापना हुई थी एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को। कब हुआ था? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को बोकारो जिले की स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो की स्थापना झारखंड के किस जिलों से की गई थी? ये प्रश्न भी पूछा गया है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो जिले की स्थापना धनबाद और गिरिडीह जिले के कुछ ब्लॉक को मिलाकर किया गया था, जिसमें से धनबाद के दो ब्लॉक, धनबाद के दो ब्लॉक चास और चंदन क्यारी और गिरिडीह का पूरा बेरमो डिवीजन को मिलाकर ही बोकारो की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो की स्थापना धनबाद जिले के कितने ब्लॉक से की गई थी? ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में मैंने अभी बताया धनबाद के दो जिले कौन कौन से, दो ब्लॉक कौन कौन से ब्लॉक है, चास और चंदन क्यारी। इन दोनों ब्लॉक को मिलाकर बोकारो जिले की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, बोकारो जिला किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है? तो बोकारो जिला उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के अंतर्गत आता है। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, बोकारो के दो अनुमंडल कौन से हैं? पहला तो प्रश्न पूछेगा कि बोकारो में कितने अनुमंडल हैं, तो दो हैं। कौन कौन से हैं? चास और बेरमो। सही आंसर होगा बोकारो के दो अनुमंडल चास और बेरमो हैं। अगला प्रश्न है, बोकारो जिले में जमीन की औसत ऊंचाई क्या है? एक्चुअली ये प्रश्न दारोगा पीटी परीक्षा में पूछा था, इसलिए मैंने इस प्रश्न को शामिल किया है। तो इसका सही आंसर जो है औसत समुद्र तल से 210 मीटर। तो बोकारो जिले में जमीन की औसत ऊंचाई jssc के हिसाब से औसत समुद्र तल से 210 मीटर इसका सही आंसर दिया गया था। अगला प्रश्न है, बोकारो जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? यह प्रश्न भी दारोगा पीटी परीक्षा में पूछा गया था। तो बोकारो जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है दो हज़ार आठ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। सही आंसर होगा ऑप्शन ए दो हज़ार आठ सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर। अगला प्रश्न है गुमला, सॉरी ये गल, प्रश्न गलती से इसमें आ गया है, क्योंकि आज बोकारो का बात हो रहा है इसलिए हम बोकारो के प्रश्न सॉल्व करेंगे। बोकारो के प्रसिद्ध व्यक्ति कौन थे? तो बोकारो के प्रसिद्ध व्यक्ति कौन थे? लुगु बुरु। इनसे और एक प्रश्न पूछा जाता है कि संथालों का जनक किसे कहा जाता है? तो संथालों का जनक किसे कहा जाता है? लुगु बुरु को।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बोकारो से होकर नहीं बहती है? खांजो बहती है, दामोदर बहती है और कोनार बहती है। तो सही आंसर होगा शंख नदी बो, बोकारो से होकर नहीं बहती है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, तेनुघाट डैम कहाँ अवस्थित है? कहाँ है तेनुघाट डैम? तो तेनुघाट डैम इनमें से कोई नहीं। तेनुघाट डैम कहाँ है? तो बोकारो में है। तेनुघाट डैम बोकारो में है, जो कि एक अर्थेन डैम है, जो कि कहाँ, किस नदी पर स्थित है? दामोदर नदी पर स्थित है। तेनुघाट डैम दामोदर नदी पर स्थित है। अगला प्रश्न है, पालकोट अभयारण्य कहाँ अवस्थित है? ये प्रश्न भी पूछा जाता है। पालकोट अभयारण्य गुमला में अवस्थित है, जो कि तेंदुआ और जंगली भालू के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ मुख्य रूप से तेंदुआ और जंगली भालू पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, तेनुघाट पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? सही आंसर होगा तेनुघाट पक्षी विहार भी बोकारो में अवस्थित है। सही आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा पक्षी विहार बोकारो में अवस्थित है? तो सही आंसर होगा इसका चंद्रपुरा पक्षी विहार कहाँ है? तो बोकारो में अवस्थित है। तिलैया कहाँ है? तो कोडरमा में है। उधवा पक्षी विहार साहेबगंज में है और ईचागढ़ पक्षी विहार सरायकेला खरसावां में है। तो इनमें से कौन सा पक्षी विहार बोकारो में अवस्थित है? तो सही आंसर होगा चंद्रपुरा पक्षी विहार। अगला प्रश्न है, Bokaro industrial area development authority Bokaro का क्षेत्रफल है। यानी कि इसमें पूछ रहा है कि बोकारो इंडस्ट्रियल एरिया किसके अंतर्गत आता है? तो ये आता है उत्तरी छोटा नागपुर के अंतर्गत। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, बोकारो स्टील प्लांट किस वर्ष में स्थापित किया गया? ये प्रश्न बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है और बोकारो स्टील से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस ईस्वी में। और उत्पादन उत्पादन कब प्रारंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में। और यह कहाँ है? तो यह बोकारो के माराफारी नामक स्थान पर है। और इसकी स्थापना किसके सहयोग से की गई थी? तो रूस के सहयोग से की गई थी। और यह सेल के अंतर्गत कार्यरत है। इतने सारे पॉइंट आपको जानना बहुत जरूरी है। अगला प्रश्न है, बोकारो इस्पात अपनी लौह अयस्क की आपूर्ति किस खदान से प्राप्त करता है?
तो बोकारो स्टील को लौह अयस्क की आपूर्ति कहाँ से प्राप्त होती है? क्योंझर की खान से। इसके अलावा इसको कोकिंग कोयला कहाँ से मिलता है? तो झरिया से। कोकिंग कोयला इसको झरिया से प्राप्त होता है और चूना पत्थर मध्य प्रदेश से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, बोकारो स्टील प्लांट निम्नलिखित में से किस देश की सहायता से बनाया गया? मैंने अभी बताया यह सोवियत संघ रूस की सहायता से बनाया गया है। तो सही आंसर होगा इसका ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, एशियन रिफ्रैक्टरीज लिमिटेड कहाँ अवस्थित है? तो एशियन रिफ्रैक्टरीज लिमिटेड है बोकारो में। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा कोल वाशरी कहाँ अवस्थित है? ये सब प्रश्न बार बार पूछे जाते हैं, इनको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। तो एशिया का सबसे बड़ा कोल वाशरी है करगाली बोकारो में। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, एशिया का प्रथम मीथेन गैस का कुआं कहाँ अवस्थित है? ये प्रश्न भी बार बार पूछा जाता है। तो इसका भी सही आंसर होगा पर्वतपुर बोकारो। देखिए दोनों में कंफ्यूज नहीं करना है। कोल वाशरी कहाँ है? तो करगाली बोकारो में है। और एशिया का प्रथम मीथेन गैस का कुआं कहाँ है? तो ये पर्वतपुर बोकारो में है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना कहाँ अवस्थित है? ये प्रश्न भी बार बार रिपीट होता है। तो कहाँ है सबसे बड़ा विस्फोटक कारखाना भारत का? तो ये है आपका गोमिया में। सही आंसर होगा इसका गोमिया। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1955 ईस्वी में ब्रिटेन की सहायता से। ब्रिटेन की सहायता से इसकी स्थापना हुई थी। अगला प्रश्न है, बोकारो ताप विद्युत गृह किस नदी पर स्थापित किया, की गई है? तो बोकारो ताप विद्युत गृह बोकारो नदी पर स्थापित की गई है और यह कोयला पर आधारित प्रथम ताप विद्युत गृह है, जिसकी, जिसमें उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से बिजली का उत्पादन प्रारंभ हुआ था। कब से? उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी से। अगला प्रश्न है, चंद्रपुरा ताप विद्युत गृह किस जिले में अवस्थित है? सही आंसर है इसका चंद्रपुरा ताप विद्युत गृह बोकारो जिले में अवस्थित है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में चंद्रपुरा ताप विद्युत गृह की स्थापना की गई थी। अगला प्रश्न है, कोनार जल विद्युत केंद्र कहाँ अवस्थित है और किस नदी पर? कोनार जल विद्युत केंद्र कहाँ और किस नदी पर स्थित है? सही आंसर होगा कोनार जल विद्युत केंद्र बोकारो नदी पर है, बोकारो में है और कोनार नदी पर स्थित है। सही आंसर होगा कोनार जल विद्युत केंद्र बोकारो में है और कोनार नदी पर अवस्थित है।
अगला प्रश्न है, झारखंड में जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान कहाँ है? यह प्रश्न भी बार बार पूछा जाता है। तो जवाहरलाल नेहरू जैविक उद्यान है बोकारो स्टील सिटी में और इसकी स्थापना 1980 के दशक में की गई थी। कब की गई थी? 1980 के दशक में। और यहाँ पर पशु और पौधों की अद्भुत प्रजातियाँ पाई जाती हैं और यहीं पर एक कृत्रिम झील भी है जिसमें नौकायान और टॉय ट्रेन की सुविधा उपलब्ध है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा पहाड़ बोकारो में अवस्थित है? देखिए, बरकोपा पहाड़ तो ये गोड्डा में है जहाँ माँ योगिनी मंदिर है। डुम्बारी पहाड़ खूंटी में है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, इस बार jpsc में पूछा गया था, जो कि बिरसा आंदोलन से संबंधित है। तो बोकारो में कौन सा पहाड़ है? दुर्गापुर पहाड़ है। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, दुर्गापुर पहाड़। अगला प्रश्न है, बोकारो में कौन सा पर्यटन स्थल है? तो बोकारो में सिटी पार्क है। सही आंसर होगा सिटी पार्क। टैगोर हिल कहाँ है? तो ये रांची में है। इससे भी बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, गरगा डैम कहाँ अवस्थित है? ये प्रश्न सीजीएल परीक्षा 2016 में पूछा गया था। तो गरगा डैम कहाँ है? तो ये बोकारो में स्थित है और यह पिकनिक स्पॉट के लिए जाना जाता है। अगला प्रश्न है, लुगुबुरु घंटाबाड़ी कहाँ अवस्थित है? तो लुगुबुरु घंटाबाड़ी बोकारो में अवस्थित है, जो कि संथालियों के लिए महत्वपूर्ण स्थान है और यहाँ हर वर्ष कार्तिक पूर्णिमा में मेले का आयोजन किया जाता है। अगला प्रश्न है, हाथीमा पत्थर मेला का आयोजन कहाँ होता है? तो हाथीमा पत्थर मेला का आयोजन बोकारो के फुसरो नामक स्थान पर होता है। आप इसे पढ़े होंगे, बोकारो के फुसरो नामक स्थान पर एक हाथीनुमा पत्थर पर होता है इसका आयोजन, इसलिए इसका नाम हाथीमा पत्थर मेला पड़ता है, पड़ा है। अगला प्रश्न है, झारखंड का शेफील्ड किसे कहा जाता है? तो झारखंड का शेफील्ड कहा जाता है भेंडरा को, जो कि बोकारो में स्थित है। अगला प्रश्न है, मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम कहाँ अवस्थित है? ये प्रश्न jpsc परीक्षा 2016 में पूछा गया था। तो मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम है बोकारो में। सही आंसर होगा इसका ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, बॉलीवुड एक्टर इमरान जाहिद का संबंध किस जिले से है? ये प्रश्न भी आईआरबी एग्जाम में पूछा गया था। इसका सही आंसर होगा बोकारो। इमरान जाहिद का संबंध बोकारो जिले से है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। मैंने बोकारो ज़िले के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न को कवर कर लिया है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.